स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर। आज हम बात करेंगे राज्यपाल के बारे में। ऐसे कंटिन्यूस सीरीज चलेगी हमारी पॉलिटी की। तो सबसे पहले हम कवर करेंगे राज्यपाल को। राजस्थान के राज्यपाल को पूर्व में राजप्रमुख के नाम से जाना जाता था उन्नीस सौ छप्पन तक। जब हमारा देश आज़ाद हुआ तब से लेकर उन्नीस सौ छप्पन तक राज्यपाल का पद हमारे राजप्रमुख के नाम से जाना जाता था। भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ तिरपन के तहत राज्य के राज्यपाल के पद की व्यवस्था की गई थी। सातवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छप्पन के तहत दो या दो से अधिक राज्यों का एक राज्यपाल होगा। योग्यता अनुच्छेद एक सौ सत्तावन में भारत का नागरिक हो, पैंतीस वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो, संसद या विधान मंडल का सदस्य न हो, लाभ का या सरकारी पद पर कार्यरत न हो। चयन और नियुक्ति की बात करते हैं तो चयन और नियुक्ति में अनुच्छेद 155 में बताया गया है कि चयन कैसे होगा। चयन होगा केंद्र सरकार उसका चयन करेगी। नियुक्ति कौन करता है? भारत का राष्ट्रपति केंद्र द्वारा निर्देशित व्यक्ति को नियुक्त करता है किसी भी राज्य का राज्यपाल। फिर शपथ कौन दिलाता है? शपथ दिलाता है राज्य का मुख्य न्यायाधीश। जिस राज्य में राज्यपाल को नियुक्त करना है वहाँ का जो मुख्य न्यायाधीश होगा वो उनको शपथ दिलाएगा। अगर मुख्य न्यायाधीश उपस्थित नहीं है या उनका पद रिक्त है तो उस उच्च न्यायालय का जो सबसे वरिष्ठतम न्यायाधीश होगा, जो सबसे वरिष्ठतम न्यायाधीश होगा वो शपथ दिलवाता है राज्यपाल को। राज्यपाल संविधान व विधि का परिरक्षण, संरक्षण और प्रतिरक्षण की शपथ लेता है। कार्यकाल की बात करते हैं तो राज्यपाल का कार्यकाल कितना होता है? कार्यकाल वैसे तो पाँच वर्ष का है, लेकिन कोई फिक्स नहीं है। अनुच्छेद एक सौ छप्पन के तहत राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत धारण करता है कि राष्ट्रपति का प्रसाद पर्यंत का मतलब ये होता है कि राष्ट्रपति कभी भी उनको वहाँ से अपने पद से हटा सकता है या दूसरे राज्य में नियुक्त कर सकता है। नोट, राज्यपाल को समय से पूर्व हटाने संबंधी प्रावधान का उल्लेख संविधान में नहीं है। यानी कि अगर राज्यपाल को हटाना है उसके संबंधित कोई भी प्रावधान हमारे संविधान के अंदर उल्लेखित नहीं है। वेतन की बात करते हैं तो वेतन बहुत अच्छा मिलता है, तीन पॉइंट पाँच लाख रुपए मासिक उनका वेतन होता है। अब बात करते हैं शक्तियों की, तो शक्तियाँ देखो कौन कौन सी होती हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं उनकी कार्यपालिका की शक्तियाँ कौन कौन सी हैं। तो विभिन्न नियुक्तियाँ करता है राज्यपाल। कौन कौन सी? मुख्यमंत्री की नियुक्ति करता है, महाधिवक्ता की नियुक्ति करता है, आरपीएससी अध्यक्ष की नियुक्ति करता है और उनके सदस्यों की। वीसी करता है, लोकायुक्त, राज्य निर्वाचन आयुक्त, राज्य निर्वाचन आयुक्त, मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल करता है। राष्ट्रपति को उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति में सलाह देता है। अगर उस राज्य का उच्च न्यायालय अगर नियुक्त करना है तो राष्ट्रपति को सलाह कौन देता है? राज्य का राज्यपाल। राज्य प्रशासन के संचालन हेतु कार्यविधि व नियम बनाना अनुच्छेद एक सौ छियासठ के दो के तहत। इसके साथ ही विभिन्न राज्यों में जनजातीय कल्याण मंत्रियों की नियुक्ति करना, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और उड़ीसा, इनमें क्या है, जनजातियाँ ज़्यादा हैं तो इनमें जनजातीय मंत्री की नियुक्ति भी कौन करता है? राज्यपाल करता है। विधायी शक्तियाँ कौन कौन सी होती हैं? विधायी शक्तियाँ हैं विधानसभा सत्र आहूत करना और सत्रावसान करना। आहूत करने का मतलब होता है सत्र को बुलाना और सत्रावसान करता है पूरा सत्र कंप्लीट होने के बाद में उसको समाप्त करना। स्थगन कौन कर सकता है? ये विधानमंडल का जो अध्यक्ष होता है वो स्थगन कर सकता है। विधान परिषद में एक बटा छः सदस्यों को मनोनीत करता है। अभी वर्तमान में छः राज्य हैं जहाँ विधान परिषद है, तो छः सदस्यों को मनोनीत कर सकता है। अनुच्छेद 200 के तहत विधेयकों को अनुमानित अनुमोदित करता है। और सबसे इम्पोर्टेंट अनुच्छेद 213 के तहत अध्यादेश जारी कर सकता है। अध्यादेश की आयु अधिकतम छः माह या छः सप्ताह होगी। इसका मतलब ये होता है अगर विधानमंडल अगर विधानमंडल <clears throat> अगर नहीं चल रही है तो मुख्यमंत्री को कोई अगर कानून पारित करवाना है तो वह अध्यादेश के माध्यम से उसको लागू करवा सकता है, जिसकी अधिकतम अवधि छः माह तक होगी। अगर विधानमंडल स्टार्ट हो जाता है तो छः सप्ताह के अंदर उस विधेयक को अनुमति मिलनी चाहिए, अन्यथा वह छः सप्ताह के बाद में निरस्त हो जाएगा। विधानसभा में विभिन्न प्रतिवेदन रखना, राज्य वित्त आयोग, आरपीसी और सीएजी की रिपोर्ट रखना। वित्तीय शक्तियाँ कौन कौन सी होती हैं? वित्तीय शक्तियाँ होती हैं धन विधेयक को अनुमोन अनुमन अनुमति प्रदान करना, राज्य वित्त आयोग का गठन करना, दो सौ तिरालीस आई और दो सौ तिरालीस वाई। दो सौ तिरालीस आई होता है पंचायत के लिए और दो सौ तिरालीस वाई होता है नगर पालिका के लिए। न्यायिक शक्तियाँ कौन कौन सी हैं? तो न्यायिक शक्तियों की बात करते हैं तो न्यायिक शक्तियाँ होती है अनुच्छेद एक सौ इकसठ के तहत दंड का लघुकरण और परिहार और विराम करना, यानी कि दंड की प्रकृति बदल सकता है, मृत्युदंड को समान नहीं कर सकता। लेकिन अगर मृत्युदंड किसी को दिया हुआ है तो वह क्या कर सकता है, उस मृत्युदंड को आजीवन कारावास में बदल सकता है। इसके साथ ही राज्य उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति में राष्ट्रपति को सलाह देता है। ये तो न्यायिक नियुक्ति हम पहले बात कर चुके हैं कि अगर राज्य का उच्च न्यायालय की नियुक्ति करनी है तो राष्ट्रपति को सलाह देता है। <clears throat> इसके साथ ही क्या करता है, अनुच्छेद 233 के तहत जिला न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है, राज्यपाल करता है। मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति तो को राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, लेकिन 233 के तहत जिला न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल करता है। नोट, राज्यपाल को मृत्युदंड या कोर्ट मार्शल के मामले में राष्ट्रपति के समान शक्तियाँ प्राप्त नहीं है। यहाँ उनको राष्ट्रपति से थोड़ी कम शक्तियाँ प्राप्त हैं। अब बात करते हैं सविवेकीय शक्तियाँ कौन कौन सी है। अनुच्छेद दो के तहत ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट है। विधेयक को राष्ट्रपति के अनुमोदन भेजना 201 के तहत, यह अभी वीडियो के एग्जाम में पूछा गया था क्वेश्चन। राज्य में राष्ट्रपति शासन के अनुशंसा करना अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत। स्पष्ट बहुमत प्राप्त न होने की स्थिति में मुख्यमंत्री की नियुक्ति करना। विधानसभा को समय से पूर्व विघटित करना अनुच्छेद एक सौ चौहत्तर के तहत ये कर सकता है। सभी विवेकीय शक्ति हैं राज्यपाल की। राज्यपाल से संबंधित विभिन्न सिफारिशें कौन कौन से आयोग बने राज्यपाल के संबंधित? तो सबसे पहला आयोग बना था सरकारिया आयोग 1983 में। राज्यपाल राज्य के बाहर का व्यक्ति होना चाहिए। उसने क्या सिफारिश करी थी कि जिस राज्य का राज्यपाल नियुक्त करेंगे वह उस राज्य का ना होकर किसी दूसरे राज्य का होना चाहिए। राज्यपाल की नियुक्ति मुख्यमंत्री की सलाह पर की जानी चाहिए, यानी कि जिस राज्य का मुख्यमंत्री नियुक्त किया जाएगा वहाँ का जो मुख्यमंत्री है उससे भी सलाह करनी चाहिए। राज्य हेतु राज्यपाल हेतु स्थायी कार्यकाल का प्रावधान किया जाना चाहिए, यानी कि पाँच वर्ष का कार्यकाल निश्चित है उनका, तो वो पाँच वर्ष का कार्यकाल पूरा करना चाहिए उनको। ऐसे नहीं कि दो साल का कार्यकाल होते ही आपको यहाँ से स्थानांतरित किया जाता है। पुंछी आयोग बना था उन्नीस दो हज़ार सात के अंदर, पहला बना नाइनटीन एटी थ्री में, दूसरा पुंछी आयोग था दो हज़ार सात में। राज्यपाल की नियुक्ति एक समिति की सिफारिश पर की जानी चाहिए जिसके सदस्य प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष, गृहमंत्री, संबंधित राज्य का मुख्यमंत्री होना चाहिए। ये कहा था पुंछी आयोग ने। इसके साथ ही क्या कहा था उन्होंने कि राज्यपाल को समय से पूर्व विधानसभा में महाभियोग द्वारा हटाया जाना चाहिए। अगर समय से पूर्व हटाना है तो विधानसभा महाभियोग पारित करेगी तभी उनको हटाया जाना चाहिए। इसके साथ ही नेक्स्ट है, राज्यपाल से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य क्या है। राज्यपाल को मनो मनमाने ढंग से हटाने या सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश बालाकृष्णन की अध्यक्षता वाली पाँच जजों की संवैधानिक पीठ ने रोक लगाई थी। राज्यपाल संबंधित विभिन्न समितियां कौन कौन सी है? प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग उन्नीस सौ छियासठ, तमिलनाडु राजमन्नार समिति 1969, जम्मू कश्मीर भगवान सहाय समिति 1970, सरकारी आयोग 1983, वेंकटेचेलिया आयोग 2000 में और पुंछ आयोग 2007 में। ये समितियां बन चुकी हैं राज्यपाल से संबंधित। इसके साथ ही हम इम्पोर्टेंट फैक्ट की बात करते हैं कि राजस्थान के प्रथम राज्यपाल कौन थे? गुरु मुखनियाल सिंह। राजस्थान के प्रथम महिला राज्यपाल कौन थी? प्रतिभा देवी पाटिल सिंह। राज्यपाल जिनका निधन पद पर रहते हुए कौन कौन से? दरबार सिंह जी, निर्मल जैन, शैलेंद्र कुमार सिंह, श्रीमती प्रभा राव। ये वो राज्यपाल थे जिनका कार्यकाल के दौरान निधन हुआ। इसके साथ ही हम बात करते हैं राज्यपाल राजस्थान में राष्ट्रपति शासन के समय राज्यपाल एवं मुख्यमंत्री की, जब हमारे राजस्थान के अंदर राष्ट्रपति शासन लगा चार बार, तब यहाँ के राज्यपाल और मुख्यमंत्री कौन थे? जब राज्य प्रथम बार आप हमारा क्या लगा था राष्ट्रपति शासन, तो डॉक्टर संपूर्णानंद 1967 और सरदार हुकुम सिंह उनके बाद में बने थे 1967 के अंदर। मुख्यमंत्री थे मोहनलाल सुखाड़िया 1967 में। जब दूसरी बार लगा तो रघु तिलक 1977 से 1988 तक हरिदेव जोशी और थे भैरव सिंह शेखावत मुख्यमंत्री। डॉक्टर एम चिन्ना रेड्डी 1992 में राज्यपाल थे और 1993 तक थे। भैरव सिंह शेखावत उस वक्त मुख्यमंत्री थे। और चौथी बार लगा था बलिराम भगत जब थे 1993 में राज्यपाल और भैरव सिंह शेखावत जी थे उस वक्त के मुख्यमंत्री। फिर उसके बाद हम बात करते हैं आपातकाल। 1975 में जब देश में आपातकाल लगा तो मुख्यमंत्री थे हरिदेव जोशी, राज्यपाल थे उस वक्त सरदार जोगेंद्र सिंह। वे राज्यपाल जो संसद के दोनों सदनों के सदस्य भी रहे, यानी कि लोकसभा और राज्यसभा दोनों के सदस्य भी रहे हैं। सबसे पहले कौन है? कालराज मिश्र साहब, मार्गरेटा आल्वा। वे राज्यपाल जो लोकसभा के अध्यक्ष भी रहे, बलिराम भगत, शिवराज पाटिल, सरदार हुकम सिंह, ये लोकसभा के अध्यक्ष भी रहे हुए हैं। इसके साथ ही आगे बात करते हैं, वह राज्यपाल जो राज्यसभा का उपसभापति भी रहा या रही, प्रतिभा देवी पाटिल सिंह। राज्यपाल जो राज्यपाल जो किसी विधानसभा में स्पीकर रहा, दरबारा सिंह। वह राज्यपाल जो किसी राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे, कौन कौन से? कल्याण सिंह, मदन लाल खुराना, एम चन्ना रेड्डी, वसंत दादा पाटिल, संपूर्णानंद और गुरुमुख निहाल सिंह, ये किसी राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। इसके साथ ही बात करते हैं कि सर्वाधिक समय तक राज्यपाल कौन रहे? गुरुमुख निहाल सिंह। ये सर्वाधिक समय तक मुख्यमंत्री रहने वाले व्यक्ति हैं। राज्यपाल पद पर महिलाएं कौन कौन सी रही? श्रीमती प्रतिभा पाटिल, श्रीमती प्रभा राव, श्रीमती मार्गरेटा आल्वा। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि चार नाम देके तीन पूछ सकता है कि इनमें से कौन सी महिला जो राज्य राजस्थान की राज्यपाल नहीं रही, इंपॉर्टेंट है ये। इसके साथ ही वे न्यायाधीश जो राज्य के कार्य कार्यवाहक राज्यपाल भी रहे, कौन कौन? नवरंग लाल टिबरेवाल, देवपाल त्यागी, मिलन चंद जैन, स्वरूप सिंह, ये वो न्यायाधीश रहे जो कार्यपा कार्यवाहक राज्यपाल भी रहे। इसके साथ ही आगे बात करते हैं सबसे कम समय तक राज्यपाल रहे कौन? टीवी राजेश्वर। राज्यपाल सरोजिनी नायडू ने सोने के पिंजरे में कैद चिड़िया, विजय लक्ष्मी ने क्या कहा? वेतन का आकर्षण, पट्टाभी सीतारामैया ने क्या अतिथि सत्कार करने वाला और मार्गरेट आल्वा ने सिरदर्द कहा है राज्यपाल को। ये उक्तियाँ काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। इसके साथ ही महत्वपूर्ण अनुच्छेद हम देख लेते हैं कौन कौन से राज्यपाल संबंधित।
एक सौ तिरपन में क्या है, प्रत्येक राज्य का एक राज्यपाल होगा। ये बार बार पूछा जाता है क्वेश्चन कि किस अनुच्छेद के तहत प्रत्येक राज्य के राज्यपाल होगा, एक सौ तिरपन। एक सौ चौवन में क्या है, राज्य की कार्यपालिका शक्तियाँ राज्यपाल में निहित होंगी। साथ ही एक सौ पचपन में राज्यपाल की नियुक्ति केंद्र सरकार की सिफारिश पर राष्ट्रपति करेगा। एक सौ छप्पन में राज्यपाल की पदावधि राष्ट्रपति के प्रसाद रहेंगी, वैसे पाँच वर्ष है। वन फिफ्टी सेवन में क्या है, राज्यपाल पद की योग्यता इंपॉर्टेंट है। एक सौ अट्ठावन राज्यपाल पद के लिए शर्तें। वन फिफ्टी नाइन में राज्यपाल की शपथ, राज्यपाल को शपथ कौन दिलाता है, उस राज्य का उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। एक सौ इकसठ में समाधान की शक्तियाँ हैं कि वो किन किन को क्षमा कर सकता है। एक सौ तिरसठ में राज्यपाल की शक्तियाँ। साथ ही हम बात करते हैं दो सौ तेरह में, ये सबसे इम्पोर्टेंट है अध्यादेश की शक्ति। नेक्स्ट वीडियो हम बात करेंगे राज्यपाल से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण पिछले सालों के जो प्रश्न है वो। धन्यवाद दोस्तों, ऐसे आगे आप बने रहना, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। नया वीडियो जल्दी लेकर आएंगे हम आपके लिए। धन्यवाद, thank you.